इस वक्त हम जो मौजूद हैं वो jnu कैंपस में मौजूद है और ये वही जगह है जहां पर संडे को शाम पाँच बजे के बाद कुछ गुंडे आते हैं, नकाबपोश गुंडे आते हैं और वो हमला करते हैं। मेरे साथ इस समय मौजूद है मोनिका, जो जो यहाँ पर गर्ल्स हॉस्टल और बॉयज़ हॉस्टल है उसकी प्रेसिडेंट है मोनिका बिश्नोई। मोनिका, आप उस समय मौजूद थी वहाँ पर?
हाँ, मैं अपने रूम में बैठी थी तो अ, अ, बाहर से आवाज़ आई कि यहाँ तोड़फोड़ हो रही है, तो हम लोग यहाँ आए। मतलब उस टाइम तो किसी ने बोला कि सब लोग अपने अपने रूम को लॉक कर लीजिए, तो हम रूम लॉक करके अंदर बैठे थे। तो उसके बाद चार पाँच मतलब दस पंद्रह मिनट बाद जब ये शांत हुआ तो हम लोग सब बाहर आए, तो देखा था कि वो गूंस यहाँ से जा रहे थे सब लोग। तो वीमेंस जो भी है कि कुछ बॉयज़ लोगों ने भी वीमेंस, हाँ हाँ कुछ थी।
उसमें महिलाएं भी थी कुछ?
तो वीमेन मतलब बॉयज़ ने गर्ल्स विंग में भी शेल्टर ली थी जो बच के भाग रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो हम वीमेन ने एक ह्यूमन चेन बनाई ताकि उनको रोक सके। तो उसमें से मेरी एक फ्रेंड ने वीडियो भी बनाया, दो तीन लोगों ने वीडियो बनाया है, लेकिन जो सबसे आगे थी उनमें उन लोगों ने उस पर पत्थर फेंका था।
हम्म।
अगर उसको पीछे नहीं खींचा जाता उसके सर पे भी पत्थर लग सक, लग सकता था।
हम्म।
जो वीडियो वायरल हुआ है आपने भी देखा होगा उसमें कि एक आपने देखा होगा कि वो शोवल लिए आ रहा था कि हाँ उसको भी किसी ने रोका है। तो ये सब हुआ। उसके बाद पूरे दिन तक यही रहा था रात तक कि हाँ मतलब कहीं भी बाहर मूवमेंट हो रही है, हम सब लोग डर रहे हैं कि कोई भी बाहर थोड़ा सा भी भाग रहा है। हम लोगों में यही डर बैठा था कि हाँ वापस चलते हैं रूम में जाके। ऐसा करीब चार पांच बार हुआ उस दिन।
मोनिका, मैं मेरा सवाल ये है कि क्या वो टारगेट करके हमला कर रहे थे? जैसे मैंने देखा अभी हम लोग ने पूरा जो देखा, शीशे टूटे हुए हैं और जो aishi gosh को चोट लगी है, कुछ टीचर्स को चोट लगा है, आपको क्या लगता है टारगेट करके वो हमला कर रहे थे?
आ, आपने देखा होगा कि जिन जिन रूम्स पे अटैक हुआ है उनके लिए उनके पीछे कुछ है कि मुस्लिम स्टूडेंट्स को टारगेट किया गया है। एक रूम पे बाबा अंबेडकर का स्केच था, उसको उस रूम में ब्लाइंड स्टूडेंट था, उसको टारगेट किया गया है कि हाँ बाबा अंबेडकर का फ़ोटो था कि पहले कोई रहता होगा उसको उससे कुछ लेना देना नहीं, लेकिन उस ब्लाइंड स्टूडेंट को पीटा था। और उसके अलावा मुस्लिम स्टूडेंट्स को पीटा गया है। एबीवीपी रूम, एबीवीपी के जो रूम्स हैं, काफ़ी लोग यहाँ रहते हैं एबीवीपी के, या फिर एबीवीपी का स्टिकर लगा है, उन रूम्स पे कुछ नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है। और वो लोग अभी तक नहीं आए हैं। इस हॉस्टल के जो एबीवीपी के लोग हैं अभी तक दो दिन होने के बावजूद इस हॉस्टल में अभी तक नहीं आए हैं। अपना एक होता आ, क्या बोलते हैं, कुछ तो दिखाता है ये। और उस दिन ये हुआ कि हमारे जो दो वार्डन हैं, मेल वार्डन्स, मैंने उन्हें कॉल किया कि सर हमारे हॉस्टल में ये हो रहा है, आप आ जाइए, लेकिन वो नहीं आए। बोले कि हम पे भी अटैक हुआ है, हम कहीं जान बचा के भागे हैं, लेकिन आप जाके देखिएगा उनके रूम पर एक खरोच तक नहीं आई है। किससे जान बचा रहे थे? और सिक्स फोर्टी फाइव तक वो यहाँ थे कि ये कोई इंसिडेंस नहीं हो सकता कि हाँ मतलब सिक्स फोर्टी फाइव तक कोई इंसान यहाँ रहे, फिर जब जब उसके जस्ट बाद ये हो उसके बावजूद नहीं आए। और उस दिन सिर्फ दो फीमेल वार्डन्स थी यहाँ, एंबुलेंस वगैरह सबका की सब अरेंजमेंट स्टूडेंट्स ने किया था। उस समय पुलिस को कॉल किया था तो एक ये होता है कि जेएनयू में साबरमती हॉस्टल है, आसपास पुलिस स्टेशन, उसको इतना ऑब्वियस होता है कि साबरमती हॉस्टल जेएनयू में है, तो पुलिस बोलती है अच्छा साबा, साबा हॉस्पिटल, मतलब कि आप क्या एक्सपेक्ट करते हो पुलिस से?
मतलब आप मोनिका, आप वहाँ पर थे और फिर भी आप जैसे एक होता है ना आरोप लगाना, आप किसी को रिकॉग्नाइज कर पाए या नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी आपको क्या लगता है ये सब किसका है?
हम्म। नहीं।
अभी आ, कल एक वीडियो आया है जो हिंदू राष्ट्र दल अपने आप को कह रहे हैं और बोल रहे हैं कि हम जिम्मेदारी लेते हैं और हमने सबक सिखाने के लिए हमला कराया, तो क्या लगता है?
नहीं, मैं पहचान तो मैं पर्सनली किसी को नहीं पाई, लेकिन जो जो अभी उसके बाद हमने वीडियोस देखे हैं या फिर फ़ोटोज़ देखी है, उस हिसाब से जो भी है एबीवीपी के लोग ही हैं, कि एक दो कैंपस के लोग हैं, एक दो बाहर के लोग हैं, कि जितना अभी तक जो न्यूज़ वगैरह में है। और ये भी है कि एबीवीपी के लोग ही होंगे अगर एबीवीपी के रूम को टारगेट नहीं किया गया है। अगर होता कि मतलब किसी को भी उनका ये होता कि अगर कोई नॉर्मल जो भी होता कि सिर्फ पीटना ही होता उन लोगों को सबको, तो एबीवीपी के रूम, एबीवीपी के लोगों के रूम्स पे भी कुछ होता। दो दिन हो गए, वार्डन्स जो हमारे दो मेल वार्डन्स थे वो सुबह तक नहीं आए। सुबह नौ बजे स्टूडेंट्स गए कि आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि नहीं बनती कि आप इस हॉस्टल में आके देखें, उसके बावजूद नहीं आए। फिर स्टूडेंट्स ने एक उनको जब बहुत फोर्स कि हाँ उनको जब रियलाइज़ करवाया कि आपकी एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, उसके बाद उन लोगों ने रिज़ाइन किया है। प्रकाश साहू, रामावतार मीना, दोनों वार्डन्स ने, उन्होंने अभी तक पता नहीं हॉस्टल के अंदर की हालत देखी है कि नहीं देखी है। वार्डन से ऊपर पोस्ट होती है प्रोवोस्ट, रेक्टर, प्रोक्टर, वीसी, आज अभी तक उन्होंने कोई स्टेटमेंट नहीं निकाला है। कोई इस हॉस्टल में आके हमें नहीं बोला है कि आप सेफ हो कि सिक्योर हो। मेरे हॉस्टल के 80% स्टूडेंट्स घर जा, जा चुके हैं, 20% स्टूडेंट्स हैं यहाँ सिर्फ 20%। कि आप क्या मतलब ना पुलिस हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रही है, ना कोई हमें सेफ फील करवाने का ट्राई कर रहा है कि नॉर्मल सी एक गई है वो पता नहीं कब रिस्टोर होगी कब नहीं होगी। स्टूडेंट कम्युनिटी है जो हम लोगों के साथ है। एडमिनिस्ट्रेशन
अब कोई उम्मीद नज़र आ रही है? उस टाइम रात में वृंदा करात जी पहुंच गई थी, योगेंद्र यादव जी पहुंच गए थे, अलका लांबा जी पहुंच गई थी, क्या लगता है कोई उम्मीद नज़र आती है आप लोग को?
उम्मीद ये है कि जो जिस सिचुएशन में अभी हम लोग हैं, मेंटल ट्रॉमा में जिसमें हम लोग हैं, मेरे हॉस्टल के रेजिडेंट्स हैं उनसे बात तक नहीं की है, एडमिनिस्ट्रेशन ने नहीं की है। स्टूडेंट कम्युनिटी है, कुछ प्रोग्रेसिव लोग हैं जो हम लोगों के सपोर्ट में खड़े हैं कि हाँ हम इसको कंडेम करते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन जो इस चीज़ को कर सकता है, जो
रजिस्ट्रार का लेटर आया था रात में ही, उन्होंने एक सर्कुलर इशू किया था, उसके बारे में क्या कहेंगे?
मैंने देखा नहीं।
अच्छा, उन्होंने यही कहा कि बच्चे अपना ख्याल रखें और हमने सौ नंबर डायल कर दिया है, ऐसा कुछ आ गया था रात में।
तो सौ नंबर तो हमने भी किया था, क्या हो जाएगा, आप आके मिले हो हमसे, कि क्या हुआ है इस हॉस्टल में, कि अभी तक कोई नहीं आया है।
अभी तक कोई नहीं आया।
ये जो भी ये है कि हम लोग इसको साफ़ करना चाहते थे, लेकिन आ जाइए क्राइम जो सैंपल इकट्ठा करने वाले हैं तब तक हम इसको बचा के रखे हैं कि कोई भी किसी को भी यहाँ पे चोट लग सकती है, अभी तक कांच गड़ सकता है।
कांच गड़ सकता है।
कई कई रूम्स में उन लोग अभी तक कि बाहर ही रह रहे हैं वो लोग कि हाँ कोई आएगा सैंपल इकट्ठा करेगा जो भी हो। रात में ठंड, कुछ कुछ लोग फिर भी स्टे कर रहे हैं कि हाँ जिनके रूम की खिड़कियाँ टूटी है कि हाँ फिर भी ठंड लग रही है, आज सैंपल इकट्ठा हुआ है दो दिन के बाद। तो सिक्योरिटी सेफ्टी पता नहीं हम कब किससे उम्मीद करें, कुछ मालूम नहीं है हम लोगों को। एडमिनिस्ट्रेशन से मतलब है, एडमिनिस्ट्रेशन हम लोगों के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एडमिनिस्ट्रेशन को आना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन नहीं आया है।
लेकिन वो नहीं आई।
ये हमको पॉलिटिकल बनाने के लिए ये है कि आप किसी भी अपोजिशन से आप नहीं डिमांड कर सकते कि वो क्यों नहीं आया है।
वाइस चांसलर का कोई हाँ बिल्कुल। फर्स्ट जो है एडमिनिस्ट्रेशन है।
हाँ, फर्स्ट है कि जो इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है आप उससे अकाउंटेबिलिटी मांगिए कि वो क्या कर रहा है। कि आप अपोजिशन पार्टी से जाके अकाउंटेबिलिटी मांगते हो या फिर कोई और है जो इसके लिए जिम्मेदार नहीं है या फिर जो इसको रोक नहीं सकता है, आप उससे अकाउंटेबिलिटी क्यों मांग रहे हो? एडमिनिस्ट्रेशन जिम्मेदार है, वार्डन्स है, प्रोवोस्ट है, रेक्टर है, प्रोक्टर है, कोई नहीं आया है, उन्होंने कुछ नहीं किया है, सिक्योरिटी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए कुछ नहीं किया है। तो हम लोग अपोजिशन से भी नहीं कर मतलब क्यों ही मांगे? एडमिनिस्ट्रेशन नहीं आया है, हम लोगों का बस इतना ही कहना है। सिक्योरिटी सेफ्टी का पता नहीं क्या है, मेंटल ट्रॉमा में जिसमें हम लोग जी रहे हैं, कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता होगा कि जेएनयू जो सेफेस्ट प्लेस था, हम लोगों को फील होता था, उसमें हम लोगों ने ऐसा देखा है। तो कहाँ क्या बाहर की हालत, यहाँ की हालत कुछ नहीं पता है। बस।
मोनिका का साफ कहना है कि हम एक मेंटल ट्रॉमा में जी रहे हैं और सामने वाला इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि हम किस मेंटल ट्रॉमा में जीत रहे हैं जी रहे हैं। वो साफ तौर पे कह रही हैं कि हमारी हालत के लिए कोई पूछने नहीं आ रहा है। जो फर्स्ट जो अकाउंटेबिलिटी बनती है वो यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन की बनती है, वहाँ से भी कोई संवाद अभी तक छात्रों से स्थापित नहीं किया गया है।